ठीक है, अभी अप्रैल महीना चालू हो चुका है, आठ महीने का आपके पास समय है। आठ महीने में आप बहुत कुछ कर सकते हो लाइफ में। आप अपनी प्रोफाइल बना सकते हो, आप एक आई एम क्रैक कर सकते हो, आप एम अहमदाबाद को टारगेट कर सकते हो, आप ninety nine point nine nine target कर सकते हो, यहाँ तक आप हंड्रेड परसेंट भी टारगेट टारगेट कर सकते हो, बिकॉज बहुत ज़्यादा समय है आपके पास। ठीक है, बट ऑलवेज याद रखना आपका एक गोल सेटिंग होना काफ़ी ज़रूरी है। आप गोल सेटिंग कुछ भी करो, मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। मैं अभी आपको तो फिलहाल नहीं कहूँगा कि नहीं यार तो हंड्रेड परसेंटाइल के लिए मत यू नो ट्राई मार या फिर नाइन्टी नाइन के लिए ट्राई मत मार। मैं कहूँगा जितने भी बच्चे यहाँ पे हैं, भले आप कैट रिपीटर हो, लास्ट ईयर आपका सत्तर परसेंटाइल था, अस्सी था, पचास था, चालीस था, जो भी है, एक बड़ा गोल रखो जो आपको हर दिन मोटिवेट करे कि मुझे नाइन्टी नाइन लाना है। ठीक है, सो जब मेरा एक अगर आप एग्जाम्पल लोगे, so when I was you know during my graduation all that, when I was struggling, मेरा एक फंडा था कि कुछ भी हो जाए, पता नहीं गोल अचीव होगा कि नहीं होगा, बट मेरा गोल बड़ा होगा, ठीक है, एंड थोड़ा रियलिस्टिक भी होगा। तो अगर भले मुझे वो चीज़ ना मिले जो यू नो जिसके लिए मैं मेहनत कर रहा हूँ, I am I am gonna be okay with that, because I know कि मैंने छोटा गोल रखे, मैंने कुछ यू नो क्राइम नहीं किया, because it is always the case that if you are not aiming high, you are actually doing a crime. The first thing first is do not underestimate yourself कि मेरा तो वर्नाकुलर हूँ मैं, मेरा तो इंग्लिश ही ठुका हुआ है, मेरे को तो कौन सी नहीं आता, बिल्कुल भी नहीं। ऑलवेज रिमेंबर, आपका गोल आपको एक मोटिवेशन देना चाहिए डेली बेसिस पे कि मेरे को नाइन्टी नाइन चलना है। कभी कभी ये भी ख्याल आएगा कि यार जेन्युइनली मुझे नाइन्टी नाइन आएगा, सो नहीं भी आ सकता, कोई लोड नहीं है, बट एटलीस्ट मैंने गन तो करा। एंड जब आपका एक गोल सेट होगा, आपको माइलस्टोन बनाने हैं कि ये नाइन्टी नाइन क्रैक करने के लिए मुझे क्या क्या चीज़ें करनी है, एंड वो चीज़ें करने के लिए एक डिसिप्लिन होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। The best thing to start right now is there can be lot of ups and downs, but you don't have to worry about it, because आप लोग फिर भी उसमें सर्वाइव कर ही लोगे। सो अप्रैल महीना है, मई है, जून है, जुलाई है, कुछ नहीं अगर तुम्हारा लाइफ में फकअप भी हो जाता है, तुमको लगता है कि नहीं यार चीज़ें वर्कआउट नहीं हो रही है, मैंने ब्रेक ले लिया, कुछ भी हो गया, यू कैन स्टिल आराम से jump back in the game. हाँ, तो ये काफ़ी एक बड़ा एडवांटेज है बिकॉज आपने काफ़ी जल्दी स्टार्ट करा है। That is the whole point for early startup. ठीक है, नंबर वन गोल करना है, प्लान करना है। जब आप कोई भी चीज़ प्लान करते हो, ये बहुत ज़्यादा कैट वाले बच्चे नहीं करते हैं, बिकॉज मैं ऑलवेज कहता हूँ हमारा एजुकेशन सिस्टम में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, और जिस तरीके से हमें पढ़ाया जाता है बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस में भी, हमें काफ़ी बार ये बोला जाता है कि आप खाली सिलेबस को चेंज करो, सिलेबस को चेंज करो। तो कैट में ऐसा नहीं होता, एंड हमें बहुत ज़्यादा चीज़ों का इन डेप्थ नॉलेज नहीं होता है। सो याद रखना, आप आप मेरे साथ हो, आपकी लाइफ सॉर्टेड है, don't worry about anything. Once you have a goal and when you have a plan, you start taking knowledge about it. Knowledge क्या होगा, cat exam का फंडा क्या है, सब लोग यूट्यूब पे बोलते हैं सिलेबस करो, सिलेबस करो। केतन सर ही कहते हैं कि there is no syllabus as such, और ये बात जाहिर सी है, जो रिपीटर है वो मानते हैं कि सर घंटा सिलेबस विलेबस कुछ नहीं होता, बस सब इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का खेल है। एंड इंपॉर्टेंट टॉपिक्स अगर आपको आता भी नहीं है तो भी चलेगा, अगर आपको बाकी के टॉपिक्स भी आते हैं तो भी आपको एक या दो क्वेश्चन वहाँ से निकलेंगे। सो, मुझे लगता है कि पूरे इंडियन एमबीए सिनारियो में अगर आप देखोगे, कैट सबसे प्यारी एग्जाम है। This is one of the best examination that you can go for. अब ये जो चीज़ मैं आपको कह रहा हूँ वो अपने दिमाग में बिठा लो, इसको फिट करा लो, because I am not giving you any fake motivation. तो जब आपकी जर्नी चालू होती है, एक पॉजिटिव नोट पे चालू करना है आपको कि यार मैं दुनिया की या फिर मैं इंडिया की सबसे बेस्ट एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहा हूँ। ऑल्सो याद रखना, कैट हर एक के बस की बात नहीं होती है। Every person does not have that courage to go for CAT. बहुत सारे बच्चे अभी से स्नैप करेंगे, अभी से सीमैट करेंगे, अभी से सीईटी करेंगे, बहुत सारे बच्चे अभी से किसी और एग्जाम के बारे में सोचेंगे, बट आप लोग अभी से आपका टारगेट रखना है कि नहीं यार मैं कैट कर रहा हूँ, मैं कुछ अलग कर रहा हूँ। सो स्टार्ट गेटिंग नॉलेज जो मैं आपको प्रोवाइड करूँगा C2C में, राइट। फाइनली करना क्या है आपको, आपको एक बड़ा पिक्चर नहीं देखना है। बहुत सारे बच्चे सुबह उठते हैं, कहते हैं भाई मैं तो आठ महीने में ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, फोड़ दूंगा। ठीक है, एक बड़ा पिक्चर होना ज़रूरी है, पर हमें डेली बेसिस पे सोचना है हमें करना क्या है। फाइन, आपके थर्सडे से आने वाला जो थर्सडे होगा, आपका फर्स्ट क्वांट का सेशन चालू होगा, जो होगा क्वांट्स का। We'll start with arithmetic, प्यार से, ठीक है। आपके डैशबोर्ड पे वीडियोस अपलोडेड हैं, आगे जाके और ज़्यादा वीडियोस आने वाले हैं, कंटेंट आपको भर भर के मिलेगा। You will get one of the best content, there is no doubt about it. आपको अभी फिलहाल डिसाइड करना है कि ठीक है, अगले थर्सडे से अगर मेरा अरिथमेटिक चालू हो रहा है, पहला मेरा जो लेक्चर होगा वो होगा परसेंटेज वाला। मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे आपके पास तीन दिन है। अब तीन दिन पहले थोड़ी सी रिवीजन करना चालू करो, या फिर there is something called as D I Y. ये हर एक टॉपर की निशानी होती है, D I Y, do it yourself. So the first thing that you all have to do is to study by yourself. आपके पास ई बुक्स हैं, आपको ई बुक्स दिए गए हैं, अगर नहीं मिले हैं तो टीम से बात कर लेना। You have e books, study from e books. You have पुराना videos, you have recorded videos, start studying from those videos. So थोड़ा बहुत आपको सेल्फ प्रिपेयर करना ज़रूरी है, या आपका रिचुअल है। अगर आप पढ़ाई में अच्छे नहीं हो, आप ये आदतें अपने में डाल दो, आप ये हैबिट्स अपनी इंप्रूव करो, and you gonna be all fine. So जो भी आपका सेशन होगा, यू नीड टू अंडरस्टैंड कि नहीं यार, मैंने खुद को कमिट करा है, मैंने खुद को प्रॉमिस करा है, केतन सर मेरे मेंटर है, जो कहते हैं मैं वो करूँगा, that is my promise to myself. ठीक है, सर ने बोला है तीन दिन मुझे पढ़ना है, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे। आप एटलीस्ट दो तीन चैप्टर खुद से करो। आपके दिमाग में वो एक डाउट का कीड़ा आना चाहिए कि यार ये चीज़ ऐसी क्यों होती है। जब आप उस डाउट लेके जब आप लेक्चर में बैठोगे, आप बहुत अच्छे से कनेक्ट कर पाओगे। बच्चे आते हैं, लेक्चर में बैठते हैं, पैर फैलाए, चद्दर ओढ़ के, ऐसे पढ़ाई नहीं होती है। बिकॉज अगर आपका एटीट्यूड घटिया है तो आपका रिजल्ट भी घटिया ही आएगा।
अगर आपका एटीट्यूड बढ़िया है और आपका आईक्यू इंटेलिजेंट क्वेश्चन ठुका हुआ है बट एटीट्यूड बढ़िया है, तुम्हारा रिजल्ट बढ़िया आएगा, नो डाउट अबाउट इट। देखिए हमने 36 परसेंटाइल, 40 परसेंटाइल वाले बच्चे 90-95 लेते हैं, आई एम फोड़ते हैं। नंबर 1, गोल बड़ा होगा बट हर दिन मेहनत होगी उस गोल के लिए। ऐसा नहीं कि भाई हफ्ते में एक बारी उठा और बोल दिया कल हम सुबह 8 बजे उठेंगे और रात के 7-8 बजे तक तो खींच ही लेंगे। खींच लेंगे नहीं, पढ़ाई करेंगे। बच्चा बोलते हैं मैं खींच लूंगा, खींच नहीं लेना है, पढ़ाई करनी है, ठीक है। We start from Thursday. आपका अरिथमेटिक होगा, आपके डैशबोर्ड पे काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ हैं, आपको वो करने हैं, आपको एग्जॉस्ट नहीं होना है। अभी आपका खुद का पढ़ाई होगा 2 घंटा, सेशन होगी 1 से लेके 2.5 घंटा। जितना मैं कह रहा हूँ उतना करना ज़रूरी है। हम क्या करते हैं, कुछ नया चालू कर लिया, काफ़ी ज़्यादा एंगेज हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें करना चालू होते हैं और फिर 3 महीने के बाद हमारा मूड ख़राब हो जाता है। फ्रेंडशिप ले लो, रिलेशनशिप ले लो, you know you start dating newly, पहले एक महीना इतना ज़्यादा मोटिवेशन होगा, हर सुबह उठ के good morning, good afternoon, good evening, सब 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 कर रहे हैं। इतना ज़्यादा कर लिया भाई 3 महीने में कि चौथे महीने में मन ही नहीं लग रहा। पढ़ाई भी ऐसी है, आपका पढ़ाई से जब रिलेशन होता है, तुमने इतना ज़्यादा पढ़ लिया कि फिर यार तुम आगे जुलाई में एग्जॉस्ट हो गए कि भाई छोड़ना भी नहीं हो रहा मेरे से। So always remember baby step, आपका ग्राफ चलते जाना चाहिए, चलते जाना चाहिए नवंबर तक। मैं बहुत ज़्यादा बच्चों को देखता हूँ कैट का प्रेशर होता है, डर जाते हैं कि होगा नहीं होगा, होगा नहीं होगा। देखो याद रखो, कैट किसका नहीं होता, जो सबसे ज़्यादा पढ़ता है कैट उसका नहीं होता, राइट। जो कभी-कभी पढ़ता है कैट उसका भी नहीं होता। जो डेली बेसिस पे पढ़ता है, एवरी डे आधा घंटा, बीस घंटा, बीस मिनट, पच्चीस मिनट, आपकी खुद की कमिटमेंट चाहिए। आप दुनिया में किधर भी जाओ, आप रोज़ खाना खाते हो, रोज़ चाय पीते हो, कॉफ़ी पीते हो, आपकी कमिटमेंट होनी चाहिए कि भाई भले आज दिन काफ़ी बिजी रहा, कुछ कर नहीं पाया, ई बुक्स ही खोल दे भाई, ई बुक्स ही खोल दे, या फिर ऑडियो, ठीक है, अपना मोबाइल ऐप खोलो C2C का, वायर्ड इन हो जाओ, बस कंसेप्ट सुन लो अरिथमेटिक की, आंखों के सामने तुम्हारे नंबर्स आना चालू हो जाएगा। अगर तुम ये कर लोगे ना गाइस, लिख के देता हूँ बॉन्ड पेपर पे, तुम बहुत पढ़ाई करने वाले बनोगे, ठीक है। सो मैं आपके साथ हूँ, एक गोल होगा आपका, एक प्लान होगा। गोल आपका कुछ भी हो सकता है। सर मेरा गोल I am Ranchi है, ચાલશે વાંધો નથી। सर मेरा गोल जे बी है, ચાલશે વાંધો નથી। सर मेरा गोल एस पी जैन है, ચાલશે વાંધો નથી, ठीक है। बट एक गोल सेट करो, और जब वो गोल सेट करोगे, ask yourself why I want to get into this B school. You have to have a clarity of thought. सब लोग बोल रहे हैं एफ एम एच जाना है, 2 लाख में है, तुझे जाना है क्या? उधर इन्वेस्टमेंट बैंकिंग की प्रोफाइल नहीं आती है, तू जाएगा क्या? नहीं जाऊंगा। मुझे I am Ahmedabad जाना है, उधर आई बी की प्रोफाइल आती है, मुझे प्राइवेट इक्विटी, मुझे वेंचर कैपिटलिस्ट बनना है। मेरे को मेरा लिंक्डइन छोड़ दो, लिंक्डइन तो काफ़ी छोटी चीज़ है, बट जब चालीस पचास साठ साल के बाद जब हम you know परलोक सिधारेंगे, तब बोलना चाहिए कि भाई ये बंदा प्राइवेट इक्विटी था, ये बंदा वेंचर कैपिटलिस्ट था, ये बंदा आईबी था, ये, ये बंदा मैकेंसी का बेस्ट कंसल्टेंट था। तो वो गोल बना, वो ड्रीम करो, और वो ड्रीम वियर्ड होगा तो भी चलेगा, because जब ड्रीम तुम्हारे वियर्ड होता है ना, पागलों वाला, तभी तुम मेहनत करते हो। सो अभी ज़्यादा आपको पढ़ाई में पढ़ाई करना है आठ घंटा नौ घंटा नहीं, अभी आपको थोड़ी चीज़ें सेट करनी है कि मेरा गोल क्या है, मुझे मैकेंसी चलना है, मुझे गोल्डमैन चलना है, क्या करना है। That's now we need to move ahead. ठीक है, आपका स्केड्यूल बहुत जल्दी आउट हो जाएगा, मंडे या ट्यूसडे को आपका स्केड्यूल आ जाएगा, आराम से उधर आपको लोड लेना नहीं है। जहाँ तक आपके फैकल्टीज़ का सवाल है, ये आपके फैकल्टीज़ है, ठीक है, मैं तो लास्ट में हूँ, ये हमारे MENTORS है, ये सब लोग आपको मेंटर करेंगे। Gaurav is there, Gaurav is there, Bhavini, देखो I am Kozhikode, I am Ahmedabad, I am Bangalore, Animesh I am Calcutta, Piyush F M S, Yashti I am Calcutta, ये सब हमारे बच्चे हैं। Mohit 99.93 chartered accountant plus certified financial analyst, C A plus C F A है। इतना प्यारा बंदा है ना, ही is like मैं छोटा भाई, मतलब वो मुझे बड़े भाई जैसा ही समझता है। एंड काफ़ी इसके साथ मेरा बहुत अच्छा खासा you know connection है। बहुत डाउन टू अर्थ है, बहुत ज़्यादा डाउन टू अर्थ है। ये बच्चे ने मेरे से कभी बात नहीं किया था पूरे साल भर, and I am not kidding, इस बंदे ने मेरे से पूरे साल भर कभी बात नहीं किया। ये बस एक ही चीज़ मेरे को बोला, जब इसका 99.33 आया, मुझे बस एक ही चीज़ बोला कि भाई पूरे साल मैंने आपकी वीडियो फॉलो करे, आपके लेक्चर्स मैंने बैठे, आपने जो बोला मैंने वो किया। ये चार्टर्ड अकाउंटेंट है, सर्टिफाइड फाइनेंशियल एनालिस्ट है, C F A, A I M R, American Institute of Management Research, वहाँ से सी एफ ए करा, इंडिया का चार्टर्ड अकाउंटेंट है, रैंक होल्डर है। मतलब ये बंदा इस लेवल पे है, बट उसने हर एक चीज़ फॉलो करी, इधर उधर ध्यान नहीं दिया, जो बोला वो फॉलो किया। Got into IIM Lucknow. Venkatesh 99.21, uh, he got into this thing NITIE, I think इसका एक, uh, एक्सएलआर है, न्यू दिल्ली भी था, but finally we took a call कि हमें, um, you know, निटी चलना है because बंदा फाड़ है, and I think he got into McKinsey for his summer internship. Mayank 99.15% आया, very down to earth, very cool, he is a fresher, he is a fresher, even Mohit is a fresher, Mayank is a fresher. Mayank got into I I T Delhi, उसको एम डी आई ने रिजेक्ट मारा था, fine. Then comes you know Ketan sir आपके सामने है, um, सबसे ज़्यादा रियलिस्टिक चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। Then you have Mohit, Mohit will be you know kind of helping you, he is with me for finance. Srishti ma'am, I am Kozhikode, working as a FICA financial consultant. Arpit sir, this guys from I am Kozhikode, ये आपको डी I L R बताएगा। लास्ट ईयर सर ने लेक्चर्स लिए थे, लेक्चर्स देख लेना, फाड़ लेक्चर्स है इनके। मनोहर वर्बल गॉड है ये, ये आपको वर्बल पढ़ाएगा। Gaurav sir will teach you D I L R and quants, and Shanki sir will teach you D I L R plus quants. तो जहाँ तक आपके फैकल्टीज का सवाल है, you got the best faculties, they are so young. How does it help you कि हमारे फैकल्टीज इतनी यंग है? हमारे फैकल्टीज ऐसे 20 साल 25 साल ऐसे लोग नहीं हैं जिनको इंडस्ट्री में एक्सपीरियंस है, वो कुछ काम का भी नहीं होता, टू बी वेरी ऑनेस्ट। अगर आप एक नया ब्लड हो, अगर आपने CAT 3 साल पहले लिखा है, आप एक नया पर्सपेक्टिव लाते हो, आप बच्चों को समझ पाते हो, आप उनके साथ कनेक्ट कर पाते हो और आप उनको एक जेन्युइन नॉलेज दे पाते हो। तो they they don't have any kind of an ego कि मैं बीस साल से पढ़ा रहा हूँ ऐसा ही होगा, नहीं, ऐसा नहीं है। सो ये काफ़ी अच्छे से आपको कनेक्ट कर पाते हैं। They are like your brothers, they are like your friends, they are like your mentors. तो ये जो कहेंगे वो आपको सुनना है, उसको आपको फॉलो करना है अगर आपको CAT निकालना है इस साल, ठीक है।